नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरॵैदिक में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसे पेढे का दर्सन करा रहा हूं। जिसका आयू उम्र हजारों साल तक रहता है। यह ऐसा पेढ़ है ब्रिक्च है। जो हजारों साल तक सड़ता नहीं गिर्ता नहीं तूटता नहीं है। इसके जड़ होता है उसी तरीकेश इसका जड़ होता है। लेकिस लेकिन लारी द्रिक। बंधि के बारे में आपको बताऊंगा और नहीं अटिखंगा दिखांगा। तो दोस्तो इस पौधे का नाम है खिरनी आप नाम सुने होंगे खिरनी का पौधा है लेकिन यह भी ब्रिक्च बना हुआ नहीं है तो इसका ब्रिक्च करीबन पचास से साथ फुट उचा तक पाया जाता है पूरे भारत वर्स में इसे पाया जाता है ज्यादा करक उत्तर पर पाया जाता है इसका पेड़ बहुत चाहेदार होता है महुआ के पेड़ के समान जिस तरह से महुआ काफी होता है मजबूत होता है उसी तरीके से यह भी पेड़ काफी मजबूत होता है जैसा कि मैंने आपको बताया कि हजारों साल तक यह पेड़ गिरता नहीं है इसका उम बहुत लंबा और बहुत गजिन च्छाएदार होता है यह देखिए यह पत्ते हैं और दोस्तों पत्ते को तोड़ने के बाद में उसमें से दूद निकलता है तो मैंने बताए पत्तों को तोड़ने के बाद दूद निकलता है पत्ता ही नहीं इसके किसी भी हिस्से को तोड़ लोग तो उसमें से दूद निकलता है यह देखिए या जड़ या पाला या डंटल कोई भी हिस्टा तोड़ने पर दूद निकलता है तो दोस्तों देख लीजिए पहचान लीजिए यह छोटा पौधा है तो दोस्तों इसका फल जो है नीम के फल के समान होता है अभी तो सब्सक्री जो है एयन आ विए इसका फ़ल जो है इतना पर मीठा होता है कि बहुत जल्दी से खुरी जो है पर दो pillow जयाता है कीडे लग जाते है बर साथ की पहली भून पड़ते ही फ़ल पकता है और कुछ बारिस होते होते इसका फ़ल सढ जाता। अबीकार हो जाता है लेकिन हाँ दोस्तों यह बहुत ही परसिद्ध फल है महरया इसे खाते थे heat में बहुत ही महंगा क्यों भिकता है यह लोग classify खाप सक्वे दोस्तों तंधा टेम तक यह उपलबद बारे में जानना चाहते हैं तो दोस्तों या पीर पूरी तरह से बहुत ही ताकतवर है केलसियम विटामिन फासफोर्ड मेगनेसियम पोटेसियम से भरा हुआ है इस पत्ते को आप ले जाकर सुखा कर इसका पौडर बना लिजिए और पांच गिराम सुबा पांच गिराम साम क और हैं धाकत आएगा सरीर बल्वान हो जाएगा और शाहत दूस्तों अगर इसके दूद को किसी कटोरे में जमाकरके दूप में सुखा लिया जाए और फिर इसवाचने के बाद उस दूद को पीष कर पावडऱ बना लिया जाए उस दूद को मात्तर है एक ग्राम सुबा सुगर है अगर हुआ इसके पत्ते काड़ा बना कर रोज करीबन 20 ग्राम पीए तो उसका डाइपटी सुगर जड़ से कंट्रोल हो जाएगा और अगर चेहरे में छाई है ढबा है दाग है तो आप इसके पत्ते को पीश कर चटनी बना लीजिए थोड़ा से सहद मिला कर पूर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए पहाड़ी आइरवेदिक